सात्यों तिन सों से ज्यादा के आप लोगों के गुरूप में मैंने पहले ही कहा कोई भी हारा नहीं है और मेरा जो मंत्र है मैं दुबारा कहता हूँ कुछ जीत करके आए हैं कुछ सीख करके आए हैं कि आप मेडल से ज्यादा खूद और अपनी लिगसी को देखिए क्योंकि वहीं सबसे बड़ी बात है कि आपने जिन कठिनाईयों का सामना किया और जिस तरह उनसे उबरने के लिए अपनी शक्ति को परिचे दिया वहीं इस देश के लिए आपका सर्वोची योगदान है आप में से कई लोग छोटे शहरों सामा ने पुष्ट भुमी और मुश्किल परिस्तियों से निकल करके यहां आये हैं कई लोगों ने जन्म से शारीरिक परिशानियों का सामना किया है कई लोग दूर दुराज के गाउं में रहे हैं किसी के साथ ऐसी दुरगटना हुई है जिसने उनका पूरा जीवन बदलता ला है लेकिन आप फिर भी अड़ीग हैं आपकी सभलता कि सोशल मीडिया पर देखिए शायद किसी खेल को इन दिनों इतनी प्रसीदि नहीं मिलती है जितनी आप लोगों को मिलती है हर कोई खेलक में कुछ समझ नहीं है वो भी देख रहा है यह बच्चा कर रहा है इसके शरी में तकलीब है तो भी इतना बड़ा कर रहा है देख रहे हैं लोग उनके घरों में बच्चों को दिखाता है देखो कैसे कर रहे बच्चे हैं गाउं के बेटे बेटियां छोटे शहरों के लोग आपके जीवन के किस्से आज कूल कॉलेज घर में घर में मैदान में हर जगा पर चर्टा हो रही है आपका संगरस्वर यह सबलता उनके मन में भी एक नया सपना बून रही है आज चाहें जो परिष्टित्या हो लेकिन वह बहुत बड़ा सोच बड़ बड़ी पेना पा रहा है उनमें बड़ा बनने की लालसाएं पनप रही है हर टुनामेंट में आपकी सहवागिता मानविय सपनों की जीत है और यही आपकी सबसे बड़ी विरासत है और इसी कारण मुझे यह विश्वास है कि आप ऐसे ही परिश्रम करेंगे और देश का गवरों बढ़ाते रहेंगे हमारी सरकार आपके साथ है देश आपके साथ है